गती 120 सब 30 मिनट डिक्टेशन सुन होने में समय से से 5 सेकेंड रेडी रेडी स्टार्ट सभापती महोदे ये सब्द मेरे नहीं है बलकि राष्ट पिता के हैं जो लोग आज सरकार में बैठे हुए हैं क्या वे अपने दिल में सोचेंगे कि यह देशद्रो सब्द बालकों को अंग्रेजी पढ़ाने के लिए राष्ट पिता का कहा हुआ है आज 54 वर्स देश को सुतंत्र हुए हो गए हैं लेकिन राष्ट पिता की इस बात पर आज तक ध्यान नहीं दिया गया है अंग्रेजी भासा को पढ़ाना क्यों बंद नहीं किया गया और उसको दैनिक कारजों में क्यों परियोग में लाया जाता है मैं इस बात को कई बार इस सदन में कह चुका हूँ और मैंने इस बिधान परिसद की नियमा बली में एक वर्स पहले एक संसोधन भी रखा था लेकिन मेरा दुरभाग है कि वह संसोधन वर्स भर से इस सदन में प्रस्तूत नहीं हो सका मेरी अपनी राय है कि कम से कम दैनिक कारजों के लिए यदि सरकार अंग्रेजी भासा पर बंधन लगा दे तो बहुत अच्छा हो और जो यह अनुसासन हिंता है वह भी शमाप्त हो जाए सभापती महोदे जैसा कि मेरे मित्र ने कहा लड़कों के माता पिता अंग्रेजी का परियोग करते हैं और उनके सिच्छक भी उसका परियोग करते हैं फिर बालकों पर उसका परभाव क्यों नहीं पड़ेगा मैं उनसे सहमत हूं कि बालकों में नकल करने की आदत होत जैसा वे अपने बड़ों को करते देखते हैं वैसा ही वे करते हैं अगर हम कोई बुरा काम करेंगे तो उसका परभाव बालकों पर अबस्य पड़ेगा आप देखेंगे कि जिस मनोवृति के माता पिता और सिच्छक होते हैं उसी परकार के बालक भी होते हैं हम दूसरों को तो प्रमर्स दे देते हैं लेकिन श्वय उस पर अनुपालन नहीं करते इसके साथ ही साथ हमको सिच्छा परणाली की और भी ध्यान देना है सिच्छा के जिन तरीकों को आजकल अपनाया जा रहा है वे वास्तम में लावकारी नहीं हैं सरकार की और से इस परकार का आदेश होना चाहिए कि 14 वर्स तक बालकों को अपनी मात्री भासा में ही सिच्छा दी जाएगी और दैनिक कार्जो में भी अंग्रेजी का परियोग नहीं होगा इस प्रस्ताव में अनेक महत्पुन बातों की और ध्यान दिराया गया है मैं समस्ता हूँ कि जब मानिय मंत्री जी इसका उत्तर देंगे तो कह देंगे कि हम बहुत सी बातों पर कार्यान बयन कर रहे हैं लेकिन मैं समस्ता हूँ कि उन पर कोई कार्यान बयन नहीं हो रहा है सभापती महोदे आज हमारे देश में जो उपर से लेकर नीचे तक सिच्छा दी जा रही है उसमें बिवस्था ही एक कारण है जिसकी वजह से सिच्छा का अस्तर गिरता जा रहा है मेरा अपना विजार है कि जो सिच्छा पर नाली है और जिस रूप में सिच्छा दी जा रही है वही अनुसासन हिंता का भी कारण है अपने देश और प्रदेश में हर एक की अपनी अपनी भासा है और वह बालक जो इस देश में पैदा हुआ है जो अपनी मातरी भासा की मात्री भासा में ही सिच्छा दी जाए तो मेरा विचार है कि सिच्छा का अस्तर ठीक हो सकता है जो सबसे बड़ी भूल और कमी सरकार के द्वारा दी जाने वाली सिच्छा के संबंध में हो रही है वह यह है कि बालक की मात्री भासा में सिच्छा ना देकर उसको उस भासा में सिच्छा देने की विवस्था की गई है जो हमारे देश या प्रदेश की भासा कभी रही ही नहीं मेरा अभिप्राय विदेशी भासा अंग्रेजी से है मैं यह मानकर चलता हूँ कि जबसे यह भासा इस देश में आई है चाहे वह किसी कारण से आई हो इसे आप भी और इस माननिये सदन के सदस भी जानते हैं कि उससे बुरे परिनाम ही निकले हैं कोई भलाई नहीं हुई ह इस देश को जो हानी हुई है वह किसी से छिपी नहीं है हम देख रहे हैं कि हमारे यहां जितना फैसन बढ़ रहा है और जितनी भेस भुशा बिगड रही है वह सब अंग्रेजी भासा के ही कारण है जिस समय यहां पर अंग्रेजों का राज्य था प्रायह यह देखने को मि जलता था कि वे लोग जो विसेश करके किसी ना किसी तरह से सरकारी पचके ही होते थे अंग्रेजों से मिलने के लिए जाते समय अंग्रेजी वेसभूसा का ही परियोग करते थे प्रन्तु यह इस परदेश और इस देश का दुरभाग है कि अंग्रेजों का राज शमाप्त हो जाने के बाद भी लोग उनकी वेसभूसा को पहनते चले जा रहे हैं इससे जो परभाव हमारे देश के फैसन पर पड़ा उससे लाब के बजाए हानी ही हुई है और हो भी रही है मेरा ऐसा विचार है कि अंग्रेजी वेसभूसा से इस देश को बहुत हानी हुई है भारत की गौरबपुन सभ्यता और संस्कृति के संदच्छन पर परियाप्त ध्यान देने की अब सकता है स्टॉप